हेलो दोस्तों, welcome back. दोस्तों हम लोग इस वीडियो के अंदर entrepreneur और intrapreneur के बीच में डिफरेंस को देखेंगे कि इनके बीच में डिफरेंस क्या होता है, एक entrepreneur और intrapreneur के बीच में मेन डिफरेंस क्या होता है। ठीक है, सो हम लोगों ने जैसा कि पहले अपने पुरानी वीडियोस में भी बात करी हुई है कि entrepreneur कौन होता है, जो एक ऐसा इनोवेटिव पर्सन, लाइक कि कोई भी ऐसा पर्सन जिसके पास में कोई भी तरीके का इनोवेटिव आइडिया है, कोई भी नया आइडिया है, बिजनेस रिलेटेड आइडिया है, तो वो उस बिजनेस रिलेटेड आइडिया को स्टार्ट करता है, देन ऑर्गेनाइज करता है, देन जो भी प्रोसेस होते हैं उसको कंडक्ट करता है। ठीक है, तो entrepreneur कौन हो गया, यानी कि किसी भी बिजनेस को स्टार्टअप करने वाला, यानी कि हमारे पास में अगर कोई भी बिजनेस रिलेटेड आइडिया है तो अगर हम उसका स्टार्टअप कर रहे हैं, ठीक है, अपनी तरफ से इनिशिएटिव ले रहे हैं, अपनी तरफ से आ, अपना जो भी हमारा कैपिटल है, हमारी जो भी पैसे हैं, हमारा जो भी एफर्ट है, सभी चीज़ों को अगर हम मिला करके कोई भी बिजनेस के अंदर डाल रहे हैं तो मैं कौन हूँ, एक तरीके का entrepreneur हूँ। ठीक है, लेकिन जो intrapreneur होता है, यहाँ पर ये जो वर्ड दूसरा लिखा हुआ है intrapreneur, intrapreneur कौन होता है दोस्तों? intrapreneur वो होता है पर्सन जो कि इस तरीके के रिस्क तो नहीं लेता है, ना अपनी कैपिटल को, ना अपनी पूंजी को, ना अपने एफर्ट्स को बिजनेस के अंदर लगाता है, बट एक तरीके से बिजनेस के अंदर लाइक एक तरीके से उसके पास में पूरी चीज़ों की अथॉरिटी होती है कि वो प्रोसेस में चेंज कर सकता है, चेंजेस जो भी प्रोसेस में चेंजेस कर सकता है और भी अलग तरीके के जो भी रूल्स रेगुलेशंस है उसके अंदर भी चेंजेस कर सकता है। ठीक है, सो ये मेन डिफरेंस होता है, यानी कि जो entrepreneur है ये एक तरीके का स्टार्टअप करने वाला है, यानी कि इसका खुद की ओनरशिप होती है, पूरे बिजनेस को खुद से ये ऑपरेट कर सकता है, खुद से खुद को डील कर सकता है। बट intrapreneur जो होता है वो क्या करता है कि उस सारी चीज़ों को, उस पूरे बिजनेस को अच्छे से मैनेज करने का काम करता है। ठीक है, सो ये कंपनी का मालिक तो नहीं होता है, बट हाँ एक तरीके से हम इसको एम्प्लॉय बोल सकते हैं, एक तरीके का मैनेजर बोल सकते हैं उस कंपनी का, जिससे कि जो भी चीज़ें हों ये, ये मैनेज करने के लिए हम इसको intrapreneur को रखते हैं। क्योंकि जैसे पता है कि जो भी हमारे पास में जो भी अगर लार्ज फर्म की बात तो लार्ज फर्म कैसी होती है, लार्ज फर्म में बहुत सारी हायरार्की होती है। ठीक है, जैसे कि अगर हम बात करें तो लार्ज फर्म कौन सी, जैसे जो भी जिसमें मैन्युफैक्चरिंग होता है, जैसे आप मारुति की मान लो, आप टाटा मान लो, बहुत सारी अलग अलग तरीके की, बजाज हो गया, तो इनमें सब में क्या होता है, बहुत लार्ज स्केल पे ये लोग क्या करते हैं, प्रोडक्शन करते हैं। तो प्रोडक्शन करने के लिए क्या होगा, बहुत ज़्यादा हायरार्की होगी, यानी कि entrepreneur तो कोई एक अलग होगा, यानी entrepreneur कौन होगा, यानी कि उसको जो स्टार्टअप जिसने किया होगा उस बिजनेस का, बट वहाँ पर अंदर कितने सारे मैनेजर हैं, अलग अलग लोकेशन पर अलग अलग इस्टेब्लिश्ड हैं कंपनियाँ, तो अलग अलग तरीके के मैनेजर्स लोग भी वहाँ पर स्टैब्लिश होंगे। लाइक वहाँ पर कोई प्रोडक्शन डिपार्टमेंट का मैनेजर होगा, कोई क्वालिटी का मैनेजर होगा। तो इस तरीके से intrapreneur कौन होता है, intrapreneur का मतलब एक तरीके का मैनेजर जो कि केवल प्रोसेस में चेंजेस कर सकता है, रूल्स रेगुलेशंस में चेंजेस कर सकता है, कि थोड़े बहुत चेंजेस वो कर सकता है, बट उस कंपनी के जो भी प्रोडक्ट जो भी बन रहा है उसको उसके साथ में स्टिक रहना पड़ता है। तो एक तरीके का हम इसको एम्प्लॉय ही बोल सकते हैं। ठीक है, सो यहाँ पर देखा अगर हम कुछ मेजर डिफरेंसेस की बात करें तो उसके बीच में क्या होता है कि इन्वायरमेंट की बात करें तो ये तो बिजनेस का ऑनर ही होता है। Entrepreneur कौन होता है? बिजनेस का ऑनर होता है। बट जो intrapreneur होता है वो एक तरीके से एम्प्लॉय होता है, works within an existing organisation, वो केवल उसका फर्म के लिए काम करता है, ठीक है। Then risk और ओनरशिप की बात करें तो क्योंकि उसने अपना अपना कैपिटल, entrepreneur ने अपना कैपिटल, अपने पैसे, अपने जमा पूंजी, अपना एफर्ट, अपना टाइम सब कुछ लगाया है बिजनेस के अंदर, तो उसकी खुद की ऑनरशिप होती है, वो बिजनेस का मालिक ही होता है। बट जो intrapreneur होता है उसको क्या होता है, उसके पास में वो उसके पास में कम रिस्क होता है, क्योंकि रिस्क की बात करें तो अगर बिजनेस डूब गया तो entrepreneur को जितना ज़्यादा नुकसान होगा उतना intrapreneur को नहीं होगा, क्योंकि वो तो उस कंपनी का मैनेजर, उसको तो केवल नौकरी चली जाएगी, है ना, बस इतना ही सही हो सकता है कि नौकरी जाएगी। बट जो intrapreneur है, entrepreneur है, ये इसके पास में क्या होगा, इसके पास में तो पूरी चीज़ों का खतरा है, इसके पास में तो यानी कि पूरा बिजनेस ही इसका फ्लॉप हो जाएगा, है ना। सो डिसीजन मेकिंग की हम बात करें तो क्योंकि ये कंपनी का मालिक होता है तो ये कुछ भी कर सकता है, कोई भी चीज़ों से रिलेटेड, बिजनेस से रिलेटेड कुछ भी डिसीजन ले सकता है, इसके पास में फुल कंट्रोल होता है ओवर बिजनेस डिसीजन। ये चाहे तो प्रोडक्ट में भी चेंजेस कर सकता है, ये चाहे तो अगर हमारे पास में कोई दूसरे प्रोडक्ट बनना है तो दूसरे प्रोडक्ट को बनाना स्टार्ट कर दे। बट अगर हम intrapreneur की बात करें तो उसको उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के साथ में उस डिसीजन को मानना पड़ता है जो कि कंपनी के द्वारा लिया गया होता है। सो, इसकी स्कोप की हम बात करें तो उसका स्कोप जो होता है वो कैसा होता है, ब्रॉड होता है, ये पूरी इंडस्ट्री को ही चेंजेस करने के चेंज करने के कंट्रोल रखता है, पावर रखता है। बट इसके पास में ऐसा कुछ नहीं होता है, ये केवल ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो भी चल रहा है, जो भी प्रोसेस चल रहा है उसको ही केवल मैनेज कर सकता है, उसको केवल आ, उसको केवल क्या कर सकता है, प्रोसेस में ही केवल डेवलपमेंट कर सकता है, उसमें चेंजेस कर सकता है, सो that कि ज़्यादा प्रोडक्शन हो, ज़्यादा क्वालिटी के साथ में प्रोडक्ट बने और ज़्यादा कॉस्ट कटिंग हो जाए, ठीक है, कॉस्ट को कम करने का काम, ये सारी चीज़ों का काम जो होता है वो intrapreneur ही करता है। सो मोटिवेशन की अगर हम बात करें तो मोटिवेशन क्या होता है कि मोटिवेशन जो entrepreneur है वो खुद की मोटिवेशन से काम कर रहा है, उसका इंटरनल मोटिवेशन, उसका वो अपने काम के लिए डेडिकेटेड था, उसका पैशन था, इस वजह से उसने फर्म को खोला, ठीक है, उसका पर्सनल पैशन और इंडिपेंडेंस की वजह से उसने फर्म को खोला। बट जो इंट्रा intrapreneur है वो क्या करता है कि उसका खुद का इंटरनल मोटिवेशन नहीं होता है, वो कंपनी के साथ में लाइक उसको तो पता है कि अगर मैं किसी कंपनी के लिए काम कर रहा हूँ तो उसके लिए मुझे काम करना पड़ेगा, तो इसका खुद का मोटिवेशन नहीं होता है, इसको कंपनी के द्वारा मोटिवेशन दिया जाता है in terms of money, salary, incentives, इस तरीके से इसको मोटिवेशन देना पड़ता है, ठीक है। तो रिसोर्स की अवेलेबिलिटी की बात करें तो ये चाहे तो entrepreneur जो है वो चाहे तो अपने पूरे रिसोर्सेज को कहीं से भी किसी भी तरीके से लेकर के आ सकता है, उसके पास में रिसोर्सेज की कमी नहीं होती, वो चाहे तो बहुत सारे रिसोर्सेज को इकट्ठा कर सकता है, ठीक है। इसके ऊपर ही होता है कि कितने रिसोर्सेज को रखना चाहता है, कितने को नहीं रखना चाहता। बट जो intrapreneur होता है इसको रिसोर्सेज का पता होता है कि इतने रिसोर्सेज हमारे पास में, इतना हमारे पास में स्टॉक है, इतना माल है, इतने के अंदर ही हमको इतना माल तैयार करना है, इस तरीके के काम जो होते हैं तो उसको एक लिमिटेशन दे दी जाती है, ठीक है। तो intrapreneur को एक तरीके का लिमिटेशन दिया जाता है, तब जबकि जो entrepreneur होता है उसके पास में कोई लिमिटेशन नहीं होती है। इनिशिएटिव की बात करें तो ये तो इनिशिएटिव करता ही है, यानी कि इसने स्टार्टिंग करी होती है, बट इसने क्या किया होता है कि इसने ये चीज़ों को मैनेज कर रहा होता है कि जिस इसने मान लो entrepreneur ने स्टार्टिंग तो कर दी, लेकिन जो चीज़ों को प्रॉपर तरीके से मैनेज करने का काम intrapreneur करता है, ठीक है। तो ये चीज़ है। और बाकी और भी कई एक डिफरेंसेस हैं, ठीक है। अगर पैसे की बात करें, सैलरी की बात करें तो उसके तो उसकी तो पूरा ही कंपनी है, ठीक है। ये चाहे तो कितना भी पैसा रख सकता है, इसका कोई भी, इसके तो अनलिमिटेड सैलरी, ठीक है, मान लो। जबकि entrepreneur की जो सैलरी होती है वो कैसी होती है, बढ़ती घटती रहती है, लाइक अगर इसने अच्छा काम किया, अच्छा काम किया तो एक फिक्स सैलरी होती है, देन उसके बाद में एक ग्रॉस होती है, लाइक अलग अलग हम बात करते हैं ना कि इंसेंटिव्स हो गया, अलग से उसको कुछ अवार्ड्स बेनिफिट्स दे दिए गए, तो इस तरीके से इसकी जो सैलरी होती है एक तरीके से एम्प्लॉय के बेसिस पे होती है, जबकि entrepreneur की जो सैलरी होती है वो अनलिमिटेड, वो कितना भी बिजनेस से कमाए, कितना भी खर्च करे, इस तरीके का कुछ सीन होता है, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे कि entrepreneur और intrapreneur के बीच में डिफरेंस होता है, मेन क्या डिफरेंस होता है, ठीक है। आई होप कि सारी टॉपिक जो है वो क्लियर है, बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है, बहुत ही ईजी सा है, ठीक है। आई होप कि क्लियर हो गया होगा, ठीक है। कोई कंफ्यूजन डाउट होता है तो आप पूछ सकते हो कमेंट बॉक्स में। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then take care.